नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, आजकल अगर आप एक बहुत सही घर बनाना चाहते हैं दोस्तों, तो आपको स्पेस मैनेजमेंट आनी चाहिए। जी हाँ फ्रेंड्स, हर एक इंच बचाने की जद्दोजहद दोस्तों मिस्त्री हो, ठेकेदार हो या फिर आर्किटेक्ट हो, इंजीनियर हो, डिजाइनर हो, सभी दोस्तों अपने तरफ से करते हैं कि हर एक इंच को बचा करके मालिक को दोस्तों एक स्पेसियस घर दिया जाए। उसी क्रम में दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इस सीढ़ी को बनाने में काफ़ी नया तरीका तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन दोस्तों काफ़ी एक अच्छा तरीका यहाँ पे अपनाया गया है जिससे आप भी अपना सकते हैं अगर आप सही तरीके से घर को मैनेज करना चाहते हैं तो। दोस्तों आप देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा तो आपको सीढ़ी के किनारे में दोस्तों यहाँ पे सरिया निकला हुआ दिखेगा आपको, ठीक है। ये ऐसा कोई गलती नहीं है या कवर ब्लॉक वगैरह नहीं देने से ऐसा दिक्कत आती है दोस्तों, लेकिन ये वैसा नहीं कि ये जानबूझ करके दोस्तों सरिया को बाहर निकाला गया है। अब ये क्यों निकाला गया है, चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले दोस्तों अगर ट्रेड की चौड़ाई को नापी जाए तो आप यहाँ पे पाएंगे दोस्तों कि यहाँ पे ट्रेड तीन फीट का दोस्तों यहाँ पे बनाया गया है, ठीक है। लेकिन एक्चुअल में क्या होता है कि तीन फीट के ट्रेड में जब यहाँ पे नीचे से दोस्तों दाहिने साइड से आप देखेंगे यहाँ पे जब रेलिंग लगाया जाता है दोस्तों, तो ढाई से तीन इंच का जो जगह है दोस्तों, वो इतना जो जगह है वो क्या होता है कि हमारे रेलिंग को लगाने में चला जाता है। तो इससे बचाव के लिए दोस्तों क्या किया गया है कि यहाँ पे आप देखेंगे तो इधर से मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए सीढ़ी के बाहर में ही दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पे सरिया निकाल दिया गया है, ताकि दोस्तों जब रेलिंग लगाया जाए तो रेलिंग लगाने के लिए दोस्तों ये वाला जो जगह था उसको दोस्तों वेस्ट ना करके रेलिंग डायरेक्ट सीढ़ी के आगे, मतलब कि यहाँ से स्टार्ट हो दोस्तों सीढ़ी, तो हमारा तीन फीट जो जगह था वो बिल्कुल क्लियर रहेगा। वैसे दोस्तों हम तीन इंच इधर भी कर सकते थे, सीढ़ी थोड़ा सा छोटा हो जाता, लेकिन दोस्तों सीढ़ी को स्पेसियस रखने के लिए दोस्तों आमतौर पे देखा जाता है कि यहाँ पे देखिए रेलिंग लगाने का व्यवस्था बाहर से किया गया। अब इसमें रेलिंग को ला करके दोस्तों डायरेक्ट वेल्ड कर दिया जाएगा और हमारा तीन इंच का जगह दोस्तों बच गया। वरना दोस्तों जो नॉर्मल साइज के सीढ़ी होते हैं उनको क्या किया जाता है कि तीन फीट तीन इंच रखा जाता है। तीन इंच इसलिए रखा जाता है ताकि हमारा जो है वो रेलिंग लगाया जाए। लेकिन इस वाले मेथड से अगर आप घर बनवाएंगे या फिर सीढ़ी बनवाएंगे तो आपको एक्स्ट्रा ढलाई करने की जो तीन इंच का जो यहाँ पे ढलाई वेस्ट जाएगा ना, वो दोस्तों आप पैसे की भी बचत कर सकते हैं और इस तरीके से जगह की भी बचत आप कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों इसी तरीके के हर एक कॉर्नर्स में आपको घर को दिखाने का कोशिश करूंगा, ताकि जहां भी पॉसिबल हो दोस्तों आप पैसों की बचत कर सकें और एक बहुत सही शानदार घर आप बनवा पाएं। फिर मिलते हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल को एक लाइक और साथ ही साथ शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोगों तक भी वीडियो और जानकारी पहुंच पाए। फिर मिलते हैं, नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।